दस हज़ार से कम का बजट है और एक अच्छा स्मार्टफोन लेना है तो मोटो का जी फोर्टीन लेना सही रहेगा या फिर रेडमी का ट्वेल्व। आज इस वीडियो में बहुत ही सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करूंगा कि कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए, लेकिन उससे पहले लाइक का टारगेट रखते हैं, सिर्फ 200 लाइक का टारगेट रखते हैं। I hope आप पूरा करवा दोगे। तो सबसे पहले इनके बिल्ड और डिज़ाइन से शुरुआत कर लेते हैं। वैसे तो बिल्ड क्वालिटी दोनों ही फ़ोन का अच्छा है, लेकिन to be honest Redmi 12 के साथ में जो बिल्ड और लुक्स है वो थोड़े से ज़्यादा बेटर देखने को मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर आपको ग्लास बैक दिया है जो कि देखने में काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। वहीं मोटो जी फोर्टीन की अगर बात करें तो वहाँ पर आपको प्लास्टिक बैग देखने को मिलता है। अगर बात करें डिस्प्ले की तो ऑफकोर्स यहाँ पर Redmi 12 थोड़ा बेटर ऑप्शन है, सिवाय एक चीज़ को छोड़कर। दोनों phone full H D plus I P S L C D panel के साथ में आते हैं। Redmi 12 में आपको 90 हर्ट्ज़ का पैनल मिलता है तो डिस्प्ले काफ़ी ज़्यादा स्मूथ फील होगा। वहीं जो G14 है वहाँ पर आपको 60 हर्ट्ज़ का पैनल मिलेगा। डिस्प्ले क्वालिटी दोनों फ़ोन के साथ में अच्छी है और कंटेंट वॉचिंग का जो एक्सपीरियंस है वो आपको दोनों फ़ोन में लगभग सेम सा देखने को मिलेगा। लेकिन डिस्प्ले साइज बड़ा होने की वजह से और ग्लास बिल्ड की वजह से जो Redmi 12 है उसका जो इन हैंड फील है वो आपको इतना अच्छा नहीं मिलेगा जितना Moto G14 का है। तो ये चीज़ आप अपने अकॉर्डिंग देख लेना कि थोड़े लाइट वेट और कॉम्पैक्ट साइज के साथ में मोटो का G14 लेना सही रहेगा या फिर थोड़े से ज़्यादा वेट के साथ में Redmi का 12। अब अगर प्रोसेसर वाइज बात करें तो Redmi 12 पावर करता है MediaTek Helio G88 के चिपसेट को, और जो Moto G14 है वो पावर करता है Unisoc Tiger T616 के प्रोसेसर को। डे टू डे के अंदर देखो दोनों ही प्रोसेसर अच्छे हैं, कोई खास डिफरेंस नहीं है, लेकिन Redmi 12 में स्लो स्टोरेज मतलब eMMC वाला स्टोरेज यूज होने की वजह से आपको आगे चलकर जो है थोड़ा स्लो होता हुआ नजर आएगा, रैम मैनेजमेंट इतना अच्छे से नहीं कर पाएगा। वहीं Moto G14 के साथ में ऐसा नहीं होगा क्योंकि वहाँ पर UFS 2.2 का फास्ट स्टोरेज यूज हुआ है, जिसकी वजह से वो थोड़ा सा फास्ट काम करता हुआ नजर आएगा। तो ये चीज़ आप देख लेना। नॉर्मल डे टू डे के अंदर तो देखो पता नहीं चलेगा, लेकिन आप कोई मल्टीटास्किंग वगैरह करोगे ना तब आप इस चीज़ को काफ़ी अच्छे से नोटिस कर पाओगे। बाकी बैटरी वाइज दोनों फोन फाइव थाउजेंड एमएएच की बैटरी के साथ में आएंगे। जो Moto G14 है वहाँ पर आपको फिफ्टीन वोट की फास्ट चार्जिंग मिलेगी और जो Redmi 12 है वहाँ पर आपको एटीन वोट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलेगा। तो कहीं ना कहीं चार्जिंग स्पीड के मामले में Redmi 12 एक बेटर ऑप्शन है। लेकिन साउंड क्वालिटी की अगर बात आती है तो वहाँ पर Moto G14 एक बेटर ऑप्शन निकल कर आता है, क्योंकि यहाँ पर आपको डुअल स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलते हैं जो कि डॉल्बी एटमॉस को सपोर्ट करते हैं। वहीं Redmi 12 के अंदर आपको सिंगल बॉटम स्पीकर देखने को मिलेगा। सॉफ्टवेयर को लेकर दोनों ही फोन एंड्रॉइड 13 के साथ में आएंगे। जो Redmi 12 है वहाँ पर आपको दो साल के OS अपडेट और चार साल के सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। वहीं Moto G14 के साथ में सिर्फ आपको एक OS अपडेट और तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट मिलेंगे। सॉफ्टवेयर UI को लेकर फर्क सिर्फ इतना होगा कि MIUI में जहाँ पर कस्टमाइजेशन ज़्यादा मिलेंगे वहीं एड्स और ब्लॉटवेयर्स भी आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन Moto G14 के अंदर आपको जो है एड्स और ब्लॉटवेयर्स बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आपको एक क्लीन सॉफ्टवेयर एक्सपीरियंस करने को मिलेगा। तो सॉफ्टवेयर वाली चीज़ भी मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ कि आपको कस्टमाइजेशन के साथ में MIUI ज़्यादा पसंद है या फिर क्लीन OS के साथ में मोटो UI।
अब last but not the least बात करते हैं फ़ोन के कैमराज की। तो मोटो जी फोर्टीन में आपको 50 प्लस टू मेगा पिक्सल के कैमरा मिलते हैं, वहीं जो Redmi 12 है वहाँ पर आपको 50 प्लस एट प्लस टू मेगा पिक्सल के कैमरा देखने को मिलेंगे। तो 8 megapixel ultra wide angle sensor के साथ में Redmi 12 यहाँ पर थोड़ा सा बेटर कैमरा हार्डवेयर ऑफर करता है। कैमरा क्वालिटी वाइज 19-20 का ही फर्क आपको मिलेगा। सेल्फी की अगर बात करें तो दोनों फोन 8 मेगापिक्सल सेल्फी के साथ में आते हैं। दोनों फोन के साथ में आपको डिसेंट टाइप की कैमरा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। अब बात आती है प्राइस पॉइंट की, क्योंकि बाप बड़ा ना भैया सबसे बड़ा रुपया, सस्ता कौन सा पड़ेगा। दोनों फोन का जो स्टार्टिंग प्राइस है वो दस हज़ार के करीब है। Redmi 12 के अंदर जहां पर आपको चार जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी का स्टोरेज देखने को मिल जाएगा, वहीं Moto G14 में आपको four G B sixty four G B variant देखने को मिलेगा। तो कहीं ना कहीं स्टोरेज के मामले में यहाँ पर Redmi 12 एक बेटर ऑप्शन निकल कर आता है। तो सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी, आपको आइडिया तो हो गया होगा कि यहाँ पर प्राइस पॉइंट के अकॉर्डिंग Redmi 12 थोड़ा बेटर स्पेसिफिकेशंस ऑफर करता है, सिवाय एक दो चीज़ों को छोड़कर। बाकी जो बचा कुछ है वो आप अपने अकॉर्डिंग डिसाइड कर लेना कि कौन सा फोन आपके लिए सही रहेगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो के अंदर बस इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना और ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए, कंपेरिजन वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हो। मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।